आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आज के वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं टॉप 40 MCQ question, जो बहुत ही आपके लिए एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और ये 40 क्वेश्चन का सीरीज कब खत्म होगा? जब तक आपका 150 से भी ज़्यादा क्वेश्चन कवर नहीं हो जाते, ठीक है। इसके बाद चैप्टर वाइज भी क्वेश्चन कवर करवाएंगे अगर आपका साथ रहा तो। तो वीडियो को कंप्लीट देखना है, अपने दोस्तों में शेयर करना है, ठीक है। और साथ ही साथ जो भी नए व्यूअर है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। और ये सारे क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में कौन मानव विज्ञान की शाखा है? अर्थशास्त्र, भूगोल, मनोविज्ञान या फिर प्राक इतिहास। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर डी, प्राक इतिहास। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट दूसरा नंबर क्वेश्चन। और यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, एकाकी परिवार में एक दंपति के साथ रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका विवाहित बच्चे या अविवाहित बच्चे या फिर अनेकों संबंधी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा अविवाहित बच्चे रहते हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट तीसरा नंबर क्वेश्चन। और तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, खासी जनजाति किस राज्य में पाए जाते हैं? कश्मीर में, मेघालय में, अरुणाचल प्रदेश में या फिर उड़ीसा में। इसका उत्तर होगा मेघालय में। आगे यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट फोर्थ नंबर क्वेश्चन। और फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या आपका, टोडा पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? पंजाब में, गुजरात में, कर्नाटक में या फिर तमिलनाडु में। अगर आंसर जानते भी हो तो कमेंट बॉक्स में जवाब भी देते जाना। इसका उत्तर होगा पंजाब में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइव नंबर। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या आपका, बिरहोर पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये झारखंड में पाए जाते हैं। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या आपका, भारत में निवासियों का प्रजातीय वर्गीकरण किया था, तो किसने किया था? यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी एल पी विद्यार्थी ने। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन क्या आपका, परिहार संबंध पाया जाता है, किनके किनके बीच में पाया जाता है? एक पिता और उसके पुत्र के बीच में, या फिर एक पुरुष और उसके सास के बीच में, या फिर एक स्त्री और उसके पति के छोटे भाई के बीच में। तो इसका यहाँ पर देखिए और ऑप्शन नंबर डी क्या है, एक पुरुष और उसकी पत्नी की बहन के बीच में। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक स्त्री और उसके पति के छोटे भाई के बीच में क्या पाया जाता है? परिहार पाया जाता है, ठीक है, परिहार संबंध पाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, क्वेश्चन नंबर एट, मानव शास्त्र अध्ययन करता है, किस चीज का अध्ययन करता है? तो यहाँ पर देखिए मनुष्यों का, पशु का, बीमारी का या पेड़ पौधे का। तो इसका उत्तर होगा मनुष्यों का। आगे यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या आपका, तो क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर ध्यान से देखिए, सेवा विवाह पाया जाता है हिंदुओं में, गोंडों में, टोडाओं में या बिरहोर में। इसका उत्तर होगा गोंडों में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट दस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन वन मानुष है? तो इसका जो उत्तर है वो आपका चिंपांजी, ठीक है। पोलर भालू भी नहीं है यहाँ पर, जंगली भालू भी नहीं है और ऊंट भी नहीं है। चिंपांजी क्या आपका वन मानुष है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट ग्यारह नंबर, सरहुल त्यौहार मनाया जाता है भादो महीना में, चैत महीना में, बैसाख महीना में या कार्तिक महीना में। तो इसका उत्तर होगा चैत महीना में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बारह नंबर, सिंह बोंगा देवता हैं उरांव के, संथाल के, मुंडा के या हो के? तो इसका उत्तर होगा मुंडा के। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर, सरना धार्मिक स्थल है। सरना जो धार्मिक स्थल है वो मुंडो का है या गोंडे का है या फिर नागा का है या फिर हो का? इसका उत्तर होगा मुंडा का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चौदह नंबर, भारत में सबसे बड़ी जनजाति है कौन सी है? गोंडा का या फिर भील का या संथाल का या फिर उरांव का? इसका उत्तर होगा भील का। आगे देखिए, जनजातियों के अध्ययन के लिए हम पढ़ते हैं, भूगोल पढ़ते हैं या मानव शास्त्र पढ़ते हैं या फिर राजनीतिक शास्त्र पढ़ते हैं या फिर मनोविज्ञान पढ़ते हैं। तो जनजातियों के अध्ययन करने के लिए हम लोग कौन सा शास्त्र पढ़ते हैं? मानव शास्त्र पढ़ते हैं, है ना, यही ना हम लोग पढ़ रहे हैं Anthropology. तो इसका उत्तर होगा मानव शास्त्र। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सोलह नंबर, सोलह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, आगामी और ओ जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? इसका उत्तर होगा नागालैंड में। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सत्रह नंबर, और सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्न में से कौन मनोविज्ञान की शाखा है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी प्राक इतिहास। आगे यहाँ पर बढ़ते हैं नेक्स्ट अट्ठारह नंबर, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन क्या आपका, एकाकी परिवार में एक दंपत्ति के साथ रहते हैं। देखिए ये क्वेश्चन रिपीट किया है ना, यहाँ पर होगा अविवाहित बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, भारतीय मानवशास्त्र के जनक कौन थे? तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर होगा डॉक्टर एल पी विद्यार्थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बीस नंबर, और बीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्न में से कौन पशुपालक जनजाति है? तो यहाँ पर देखिए कोरवा है या करमाली है या फिर लोहरा है या फिर बिरहोर, पशुपालक जनजाति, इसका उत्तर होगा बिरहोर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इक्कीस नंबर क्वेश्चन, और इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में से कौन कारीगर जनजाति है? माल पहाड़िया या फिर कोरवा या फिर खरवार या फिर लोहरा? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी लोहरा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बाईस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, जरवा जनजातीय पाए जाते हैं असम में, नागालैंड में या फिर अंडमान एंड निकोबार में या फिर तमिलनाडु में? तो इसका उत्तर होगा option number C Andaman and Nicobar में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट तेईस नंबर, परिहास संबंध पाया जाता है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन पहले पढ़ लेते हैं, एक व्यक्ति और उसके ससुर में या फिर एक व्यक्ति और उसकी पत्नी के छोटे भाई में या फिर एक व्यक्ति और उसकी पत्नी की बड़ी बहन में या फिर एक व्यक्ति और उसकी सास में। तो देखिए इसका उत्तर क्या होगा, इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी एक व्यक्ति और उसकी पत्नी के छोटे भाई में। कौन सा संबंध होगा यहाँ पर देख लीजिए, परिहास, ठीक है। संबंध जितने भी है किसके किसके बीच में होगा, उस क्वेश्चन को आप लोग जरूर देखिएगा, एग्जाम में जरूर आएंगे। आगे यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर, मातृसत्तात्मक परिवार पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? नायर में या फिर माल पहाड़िया में या फिर बिरजिया में या फिर कोरवा में? तो इसका उत्तर होगा माल पहाड़िया में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पच्चीस नंबर, और पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में कौन सा वन मानव सबसे छोटा है? पहला ऑप्शन आपका गोरिल्ला या फिर चिंपांजी या फिर गिब्बन या फिर ओरांग उटान। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर नहीं दिया हुआ है, ठीक है, तो I think इसका उत्तर लगता है ये गिब्बन। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कीजिएगा, हो सकता है मेरा क्वेश्चन का आंसर गलत हो सकता है, तो आप लोग आंसर जरूर टाइप कर दीजिएगा, मैं उसको पिन कर दूंगा ताकि किसी भी स्टूडेंट को दिक्कत ना हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट छब्बीस नंबर, कृषि का आरंभ हुआ, कृषि का जो आरंभ हुआ वो पूर्ण पाषाण युग में या फिर नौ पाषाण युग में या फिर ताम्र युग में या फिर कांस्य युग में?
तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो उत्तर है वो आपका नौ पाषाण युग में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सत्ताईस नंबर, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, नर मुंडा का शिकार पाया जाता है मुंडा में, नागा में, टोडा में या गोंड में? तो इसका उत्तर होगा गोंड में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अट्ठाईस नंबर, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, जनजाति समूह है। तो कौन सा जनजाति समूह है, वर्गों का, गोत्रों का या जनजातियों का या फिर समूहों का? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा गोत्रों का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट उनतीस नंबर, क्षेत्रकार एक विशेषता है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए क्या है आपका, राजनीतिक विज्ञान की या फिर अर्थशास्त्र की या फिर मानव विज्ञान की या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्षेत्र का जो कार्य है वो किसकी विशेषता है? तो इसका उत्तर होगा मानव विज्ञान की। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तीस नंबर, तीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, संस्कृति के दो तत्व कौन कौन से हैं, सजीव एवं निर्जीव या भौतिक एवं अभौतिक या प्राकृतिक एवं कृत्रिम या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर होगा प्राकृतिक एवं कृत्रिम। ठीक है, ये दोनों क्या है, संस्कृति के दो तत्व है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अनुसूचित जनजाति है झारखंड की एक जनजाति या संविधान में सूचित एक जनजाति या फिर झारखंड का एक जिला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा संविधान में सूचित एक जनजाति है। ठीक है, जो अनुसूचित जाति है इसमें कौन-कौन से कैटेगरी के जो पिछड़े जाति आते हैं, एससी और एसटी। ठीक है, अब दोनों को समझिए, अनुसूचित जाति को बोला जाता है एससी और अनुसूचित जनजाति को बोला जाता है एसटी। तो यहाँ पर अनुसूचित जनजाति है तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा कि संविधान में सूचित एक जनजाति। आगे यहाँ पर देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, झारखंड की जनजातियां है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए हुए, भील और खासा, असुर और सैरिया पहाड़िया या फिर टोडा और चेंचू या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा असुर और सौरिया पहाड़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट तैंतीस नंबर क्वेश्चन, और तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, धर्म का मुख्य कार्य क्या है, समाज की एकता, पुजारियों का उदय, व्यवहार का नियम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा व्यवहार का नियम। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीस नंबर, चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्न में से कौन आदिम जनजाति है, यानी बहुत ही पुराना जनजाति, उरांव, मुंडा या असुर या संथाल। तो इसका उत्तर होगा असुर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैंतीस नंबर, पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, परीक्षा विवाह पाया जाता है भील में, मुंडा में, उरांव में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा भील जनजाति में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन छत्तीस नंबर, कन्या मूल बतलाता है, लड़कियों की महत्ता या दहेज या लड़कों की महत्ता या इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर होगा दहेज। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कन्या का मूल्य के बारे में बात कर रहा है तो मूल्य मतलब दहेज होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, पाहन कौन है? तो इसका उत्तर होगा पुजारी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अड़तीस नंबर, जाति एक खाली जगह समूह है, भीड़, बहिर्वाही या फिर अंतर्विवाही या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा अंतर्विवाही। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट उनचालीस नंबर, और उनचालीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, किस जनजाति में बहुपति परिवार पाया जाता है, तो इसका जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी खासा में, ठीक है। बहुपति विवाह का मतलब होता है एक लड़की का तकरीबन जिस घर में विवाह होता है उसका दो तीन हस्बैंड होते हैं, ठीक है, उसी घर के मर्द के साथ शादी ब्याह होता है, उसी को कहा जाता है बहुपति विवाह, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चालीस नंबर, चालीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, इरूला जनजाति पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? बिहार में, तमिलनाडु में, उड़ीसा में या इनमें से कोई नहीं? तो इसका उत्तर होगा उड़ीसा में। तो I hope कि आज की वीडियो में जितने क्वेश्चन मैं आपको करवाया हूँ आपको जरूर पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और नए व्यूअर जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मैं आपको और भी इसका सीरीज अगला पार्ट कराने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।